फास्फोरस का। इसका काम क्या है? इसका काम है आपके बिल्कुल ये टेंट में पर्दे वर्दे लगा दिए सब, इसको भरण कर दिया, मतलब एक स्ट्रक्चर को कंप्लीट कर दिया इसने। अंदर कुर्सी आ गई, टेंट वेंट आ गई, लेकिन आगे भी ऐसी रखी हुई है, मतलब ये बस ऐसे पड़ी है, लगाई कहीं नहीं है, सामान आ गया अंदर। आने के बाद क्या होगा, ये मैग्नीशियम सल्फेट, मैग्नीशियम सल्फेट का काम है कि ये बोतल का फूफा जी को कौन सी रखनी, नाना जी को कौन सी रखनी, या ये जो कुर्सी के कवर हैं ये कहाँ लगेंगे, कुर्सियों की बनावट कैसे होगी, यहाँ कुर्सी ऐसे लगेंगी, अंदर की जो सजावट का काम है, मतलब dap को कंप्लीट करने का काम करेगा कौन? Magnesium sulphate. मेरी बात समझ में आ रही है? सही समझा रहा हूं, एकदम बच्चे की तरह समझा रहा हूं, इससे सरल उपाय नहीं है कोई समझाने का। तो ये जो है ये काम करेगा, ये पूरे पर्दे वर्दे एकदम टनाटन करने का। अब हमारा टेंट लग गया कंप्लीट, अब काम है potash का शुरू, मैच्योरिटी, ठीक है साहब, कि भैया कहां तो माला लटकेंगे झल्लर, कहां रसगुल्ले रखे जाएंगे। अब ये रसगुल्ले वसगुल्ले लगवा दिए, पकौड़े लगवा दिए, पूरा टेंट में अंदर व्यवस्था वी I P बना दी, जयमाला सजवा दी, फूल वूल लग गए, अभी टकाटक हो गया काम। ये काम कौन करेगा? Calcium, sorry potash. अब जो कैल्शियम है वो क्या करेगा? मैच्योरिटी लाएगा। अब काम होता है इनका, घर में सबसे बड़े ताऊ जी आएंगे कि भाई चम्मच तो रखी नहीं तुमने, दोनों कहा भैया, समझ रहे हो? हाँ भाई इधर आओ, दोनों लाओ चम्मच लाओ, इसे बांटेगा कौन, बुलाओ जरा, कहाँ है हलवाई, कहाँ इधर आ भाई, तेरे आदमी कहाँ है खड़े करने के लिए। ये एक मैच्योरिटी का काम करता है कैल्शियम। थोड़ा जवाब भी दो, मुझे जोश आएगा, व्रत है मेरा, थोड़ा करंट आएगा तुम्हारी बातों से। तो ये कौन काम करेगा? ये काम करेगा कैल्शियम, मैच्योरिटी का काम। अब ये जो टेंट वेंट लगे थे भरण अंदर का, और ये जो आपका इधर वाला है रसगुल्ले रसगुल्ले लगे हैं, ये व्यवस्था गड़बड़ ना हो, पता चले लौंडा दारू पी के भाग गया, क्वार्टर पी के उसका रसगुल्ले बांटने वाला, या रसगुल्ले ही नहीं ला रहा है पीछे से, समझ रहे हो मेरी बात। उसके बाद या फिर वो टेंट ही उड़ गया, या पर्दा फट गया, या पर्दे पे किसी ने दाल गिरा दी, या ये बोतल ऐसे गिरा दी, इस पर दाल गिर गई, वो हो तो भैया तुम्हारे पास बदले में वो तो होना चाहिए पर्दा। तो ये व्यवस्था कौन देखेगा घर की? अब आ जाएंगे पास वाले चाचा जी हमारे पड़ोसी, सल्फर जी, sulfur wdg. ये सल्फर का काम है इन व्यवस्थाओं का मजबूत रखना कि भाई इधर कहाँ है ये पर्दा खराब हो गया, बदलो इसको, समझ रहे हो मेरी बात। अब काम आता है potassium humate का।
potassium humate क्या करेगा, आपके खेत में जड़ों की वृद्धि होने के लिए व्यवस्थायिक जगह बनाएगा, उनकी वृद्धि उनके लिए जगह बनाता है। ये जड़ें तो खुद ही बढ़ती हैं, कोई जड़ों को नहीं बढ़ाता दुनिया में, ये उसके लिए माहौल बना देगा। तो potassium humate क्या करेगा, अब ये हो गए घर में जो सबसे बुजुर्ग छोटे वाले दादाजी हमारे, वो करेंगे कुछ नहीं, इन पूरी व्यवस्थाओं पर निगाह रखेंगे कि ये सब कुछ ठीक चल रहा है कि नहीं। वो अच्छा राम राम जी, राम राम जी, हाँ ठीक हो, हाँ जी हाँ जी बढ़िया, मैं अभी आया, हाँ भाई तू क्या कर रहा है, तू उधर चल। तो ये इनका काम है, हर पूरी व्यवस्था को ठीक रखना। और अब है potassium fluvate, यानी कि इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी। खाद यहां पड़ा है, जाना जड़ों में चाहिए था लेकिन खाद यहां पड़ा है। खेत में जब तक इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी ठीक नहीं होगी तब तक आपके यहाँ पर उत्पादन कभी अच्छा नहीं आएगा जिंदगी में भी। ई सी बोलते हैं जब टेस्ट कराते हैं तो ये potassium fluvate ई सी लाता है। ये पड़ता ही सौ ग्राम है एक एकड़ में, सौ डेढ़ सौ रुपए का आता है। अब ये कौन है? ये है घर में सबसे बड़े हमारे दादाजी जो जिंदे बैठे हैं, पूरे घर की व्यवस्था। ओ भाई तू तो रसगुल्ले पता यहाँ क्या कर रहा, हट उधर चल, वो इधर आइए क्या कर रहा है, मतलब पूरी ऑल ओवर व्यवस्था का काम देखने का, कौन सी चीज कहाँ होनी चाहिए थी कहाँ। ये रसगुल्ले वाला छोले पे क्या कर रहा है, वो फुप्पा जी उधर बैठे उन्होंने चाय क्यों नहीं दी, वो भैया बच गया उधर क्या कर रहे हो तुम। ये काम होता है potassium fluvate का। जब ये सारे लोग मिलके परिवार के इस तरीके से शादी को मैनेज करते हैं तो वो शादी बहुत शानदार तरीके से, और बड़े लोग कहते हैं कि देखो यार परिवार में कितना मेल है, बड़े अच्छे लोग थे, सारा कुटुंब परिवार मिलके बड़ी अच्छी शादी करी साहब, और मेहमान खुश होकर जाएंगे कि नहीं जाएंगे। उसी प्रकार से अगर आप इस तरीके से खेत में खाद देते हो, चाहे वो बरसीन ही क्यों ना हो, तो फसल बढ़िया होगी कि नहीं। सिंपल सा फंडा है, इसमें कहाँ तुम लोगों के चक्कर में पड़ गए एग्रोनॉमिस्टों के। सारा चार्ट बना के घर पे रख लो अपने, मेरे से ले लो, उसी हिसाब से खाद देते रहो। अब बात आती है खाद देने का तरीका। तो ये जो urea dap ,potash है ये खराब नहीं है, लेकिन इनको देने का तरीका खराब है। जैसे अब ये चाय आपके पास आई, अगर नितिन एक कच्चे दूध में और अलग से चीनी थोड़ी सी चाय पत्ती ला देता तो ताऊ जी और कहता चाय पियो, तो वो चाय थोड़ी थी, गड़बड़ थी कि नहीं थी? अगर ऐसी चाय पियोगे या तो उल्टी आ जाएगी या पेट खराब हो जाएंगे। आप बाजार गए, बाजार से आप कोई भी बनाने वाली चीज आए, जैसे उड़द लाए सपोज करो, अब उड़द आप लाए और आपने मुझे कहा राहुल खाना खाओ, हाँ ठीक है जी खाना खिलाओ। आपने मुझे कच्चे चावल दे दिए, उड़द दे दिए, दो मिर्ची रख दी, नमक रख दिया, तेल रख दिया एक चम्मच, मुझसे बोले खाना खाओ मिला गए ने, तो मैं खाना खाने की कोशिश तो करूंगा, अच्छा पहले ले लो, ले लो ले लो, मैं शुरू करूं? आपकी आंखें मेरी तरफ चाहिए। वो जो बोलते हैं आई कॉन्टैक्ट, वो बहुत जरूरी है ना। मैं नहीं थकता जी, मैं शाम तक भी बोल सकता हूँ ना, मैं नहीं, मैं बाद में लूंगा। आपकी आंखें बस मेरी तरफ होनी चाहिए। तो आपने क्या करना है, देखो फ्लो टूटता है, पता है बात करने का, फिर मजा नहीं आता है सामने वाले को। <laughs> अब चाय पानी ना दो तो लोग नाराज हो जाए, यार बुला लिया सोच रहे हैं पानी भी नहीं पूछा। इसलिए ये काम बाद में होना चाहिए, चाय पानी का बैठ के बात करते करते। अब जो आपका, एक मिनट पहले लेने दो इनको। आप जो डायरेक्ट खाद अपने खेत में लाने के लिए लेके आते हो बाजार से, urea, D A P, potash, magnesium जो भी है। हाँ, micronutirent का काम रह गया था उसमें। micronutirent हमारे बालक, जब दोनों खत्म हो गए जल्दी लेके आइए दुकान पर से, जब तेरी बुआ नहीं आई जरा अड्डे पर से लेके आइए, देखिए वो घर में औरतों के लिए सामान गया, ले बेटे तू छोटा बालक है चले जाइए। तो ये सूक्ष्म पोषक तत्व हैं, ये भी जरूरी है, इनके बिना भी, बालकों के बिना भी ब्याह नहीं होता। जब अपनी मम्मी को बुला कर लीजिए, अब आप तो औरतों में जाओगे नहीं, तो बालक ही बुला बुलागा, ताई जी ताऊ जी बुला रहे हैं। तो ये सूक्ष्म पोषक तत्व हैं ना, बाद में तो ये काम करेगा आपका micronutirent, वो छूट गया था उसमें। अब आप urea, ये नुकसान कैसे देता है, अब आप इसको लेके आए आपने खेत में फेंक दिया, तो जब ये बायोमास के साथ टच होगा, मतलब नमी और आपका जमीन का कार्बन जब ये मिलेगा तो इसमें से गैसें निकलती हैं और तेजाब निकलता है। तो गैसें तो वातावरण को दूषित करती हैं और ऊपर पौधे के पत्ते तो ऐसे लटके हुए हैं, और पौधा जो है दोनों तरफ से सांस लेता है, पत्ते के ऊपर से भी नीचे से भी, तो पौधा सांस भी लेता है, ये भी हमें पता है। जब ये गैस उड़ेगी तो पौधे के सिस्टम में जाएगी अंदर, और इसीलिए जब ज्यादा खाद देते हैं तो पत्ते पीले पड़ते हैं नीचे वाले। और जड़ों में आपने देखा होगा dap डालने के बाद जमीन सफेद हो जाती है, देखा है कभी? वहां के माइक्रोब भाग जाते हैं, बैक्टीरिया कभी मरते नहीं है, वो कमजोर पड़ जाते हैं, कमजोर कमजोर कमजोर, मतलब चलने फिरने लायक नहीं रहते। आप उनको मार नहीं सकते जब तक बैक्टीरिसाइड नहीं डालोगे। लोग क्या बोलते हैं, अब यार इसे रासायनिक के साथ मिला ये मतलब बैक्टीरिया मर जाएंगे, बस डर रहा चल रहा है हवाबाजी बिना मतलब की बात। आप बैक्टीरिया को कभी नहीं मार सकते, आप उसको डिस्टर्ब कर सकते हो, मार नहीं सकते। तो आपने क्या करना है, ये जब लेके आए तो ये नीचे आपका पूरा, इसमें बहुत तरीके की गैसें निकलती हैं, दो सौ प्रकार की गैसें होती है इसके अंदर, और तेजाब, तो वो आपकी जड़ों को जलाता है और फिर पौधा इसी प्रक्रिया में अस्सी परसेंट फिक्स हो जाता है, जमीन उसको उठा नहीं पाती। अच्छा, पहले रिजल्ट कैसे आता था, अब रिजल्ट क्यों नहीं आता? पहले हमारी जमीनों का कार्बन बहुत ज्यादा था। कार्बन क्या होता है, जब कोई भी बायोमास जमीन में जाकर के डिकम्पोज होता है, सड़ता है, तो डिकम्पोज करने के लिए दो चीजें आती हैं, एक होती है बैक्टीरिया, दूसरे होती है फंगस। जब बैक्टीरिया और फंगस आकर के दोनों मिलकर के इसको डिकम्पोज करते हैं तो इन दोनों की बॉडी से निकलने वाले स्राव, बैक्टीरिया से निकलता है तरल और फंगस से निकलता है चिपचिपा द्रव। जब ये दोनों मिलते हैं तो ये एक लसाबदार पदार्थ होता है।
सॉलिड में बदल जाता है ये, इसको कार्बन बोला जाता है। और जब ये कार्बन दो कणों के बीच में जाता है तो दोनों कणों के बीच में इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी जब बनती है, जैसे दो खंभों के बीच में तार नहीं जोड़ोगे तब तक बिजली नहीं आएगी, तो जब ये कार्बन कणों के बीच में जाता है तो वहां से जीवन की उत्पत्ति होती है और तब वहां पे बीज उगता है। इसको बोलते हैं कार्बन। तो बोलना carbon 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 carbon. Carbon कैसे बढ़ता है? ऐसे बढ़ता है। ढाई सौ क्विंटल से ढाई किलो ही कार्बन निकलेगा आपके खेत में। <laughs> जो आप ढाई सौ क्विंटल बवाल डाल रहे हो ना, उससे ढाई ढाई किलो निकलेगा, वो ढाई किलो ही बहुत है। इसको कार्बन बोलते हैं। तो ये कार्बन पहले हमारे यहाँ बहुत था। उन्नीस सौ बासठ में ये क्रांति आई थी हमारे देश में। सात में से सौ में सौ में से तीस आदमी भूखा सोता था। तो ये हरित क्रांति लेके आए थे कि इन को हम यूज करेंगे तो हमारे देश की स्थिति बढ़िया बनेगी। और उन्होंने बोला था कि आप उन्नीस सौ सतासी में कंप्लीटली इनको बंद कर देना प्रयोग करना, तो आपके आपके देश की स्थिति एज it is बनी रहेगी, जमीन का भौगोलिक स्ट्रक्चर। लेकिन हम लोगों को तब तक लत पड़ गई थी क्वार्टर के बजाय बोतल पीने की। कोई किसी को कहने एक साल दारू पी बाद में छोड़ दिए तो कितना मुश्किल काम है, और चढ़ा देगा। तो हमने वही किया। हम सतासी के बाद नई जनरेशन आ गई। उस समय ये लौंडे थे ताऊ जी, जैसे आज हम नए हैं, कल को ये बालक आएंगे जो पीछे बैठे थे, अभी ये मोबाइल पकड़ रखा है ये वाले, तो ये हमारे भी बाप निकलेंगे कि पापा एक बार डालते थे मैं तो तीन डालूंगा। हमने भी वही किया। तो हुआ क्या, ये माइक्रोब्स कमजोर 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 कमजोर। जमीन में पहले जितना भी खाद पड़ता था, आज भी वही होता है, माइक्रोब्स ही उसको डिकम्पोज करते हैं, सीधी सी बात है, और उसकी बॉन्डिंग को तोड़ते हैं। लेकिन माइक्रोब्स ही कम पड़ गए, बस दुश्मन ज्यादा हो गया, हमारे सैनिक कम पड़ गए, तो कैसे जीत पाएंगे? जीत नहीं पा रहे वो उनसे, तो दुश्मन हावी होते जा रहा है, माइक्रोब्स कम होते जा रहे हैं जमीनों में, कमजोर होते जा रहे हैं, नीचे जाते जा रहे हैं, वो परत दर परत नीचे जा रहे हैं, क्योंकि हम नहीं मान रहे। तो पहले बॉन्डिंग टूट जाती थी, अभी बॉन्डिंग टूटती नहीं है। अब सारा गेम है बॉन्डिंग तोड़ने को लेके। इस पूरी सभा का आज का सार जो मैं आपको बता रहा हूं कि अब तक जो हो गया वो हो गया, अब कहानी कहने से कोई फायदा नहीं। अब बताओ भैया, जहां प्रेजेंट कंडीशन में खड़े हम यहां से आगे कैसे जाएं? तो आप जो भी रासायनिक खाद अपने लेके आते हैं उसको तीन गुना, कम से कम तीन गुना, ज्यादा से ज्यादा दस गुना भी ले सकते हो। सड़े हुए गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट या शुगर मिल की मैली या फिर मिट्टी, कुछ भी ना मिले तो उसमें मिला करके, और एक एकड़ में पांच किलो सरसों की खल का रेशियो है, इसमें मिला करके और इसको एक हफ्ते छोड़ दो दस दिन तक। उसके बाद दस दिन छोड़ना कैसे है, नीचे पन्नी ऊपर पन्नी, एकदम बारह बाई बारह की पन्नी लेके आ जाओ और इसको पैक कर लो, एकदम हवा बंद। बारह दिन के अंदर ये खाद के अंदर से जितने रासायनिक गैसें और जितने तेजाब निकलने थे वो सब गोबर के कणों में, में खूब लड़ाई होगी अंदर।
क्योंकि गोबर कभी भी जीतेगा। गोबर के अंदर जो बैक्टीरिया है वो दुनिया में कहीं नहीं है। तो जब गोबर की खाद के साथ मिलाते हैं तो गोबर के बैक्टीरिया इनको खत्म कर देंगे, खा जाएंगे सबको। और फिर ये जो था ये हो जाएगा ठंडा खाद, मतलब आप ये हो गया जहर मुक्त। इसके अंदर जो जहर था, जो आप लोग जहर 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 गा रहे हो, वो जहर था जो बॉन्ड हो रहा है जाकर के, अब ये खत्म। आप इसको लैब में लेके जाओगे, लैब रिपोर्ट कराओगे तो उसमें आएगा there is no harmful chemical for human body and your soil structure. इसके अंदर कोई भी ऐसा हानिकारक पदार्थ नहीं है जो आपकी भूमि की संरचना और मानव शरीर के लिए हानिकारक हो। जब आप इसके फल का टेस्ट कराएंगे तो उसमें भी यही आएगा, जहर मुक्त फल आएगा। और आप अगर पचास किलो dap आज डाल रहे हो तो पच्चीस किलो dap में रिजल्ट आ जाएगा। ये dap पचास ही पिछहत्तर हो गया अभी, अगले साल इसको और आधा कर दो, तीसरे साल तो बचने का ही नहीं कुछ आधा करने के लिए, जो भी बचेगा वो डाल दो। चौथे साल से आप केवल डिकम्पोजर, गुड़ गोबर गौमूत्र, और मैं कुछ नुस्खे बताऊंगा, सरसों की खलवल, इन्हीं से खेती हो जाएगी जिस पर हम बात कर रहे थे। ऐसा मैं करवा रहा हूं, प्रेजेंट में मेरे पास किसान हैं जिन्होंने ये किया है और उनके गन्ने देखोगे तो बीमारी नहीं है। कुलवीर जी हैं रोहतक के, यही खेती कर रहे हैं पूरी। कल गन्ने की वीडियो डाली उन्होंने मुझे, बोले राहुल भाई कुछ नहीं करा, गन्ने में बीमारी नहीं, कुछ भी टॉप गन्ना खड़ा उनका। तो लोग आ गए इस तरफ, रसायन मुक्त कृषि से कर्ज मुक्त किसान की ओर धीरे धीरे चलेंगे हम। कहीं भी अटकते हो भाई साथ में खड़ा है, पकड़ो गिरवान के साले, तू वहां बोल के गया था मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ, भाग क्यों रहा है अभी, मैं कहीं नहीं जाने वाला, मैं यहीं हूँ। मुझे ईश्वर ने इतनी शक्ति दे रखी, मैं एक साल हजारों किसान झेल सकता हूँ, झेल रहा हूँ और मुझे मजा आता है इसमें। तो ये इस तरीके से आपने खाद देना है। लेकिन इसमें जो urea है, urea को आपको देने के दो तरीके, मैं आपको बिल्कुल सही और सरल तरीके बताऊंगा। अभी यहाँ पे आप लोगों में किसी का भी urea जो लिक्विड आप डालते होंगे नैनो वाला, वो काम नहीं कर रहा होगा, है नहीं, वो बेकार है। और आप जाकर लड़ते हो सामने वाले से, बोला साले जूता दूंगा, तूने मुझे खराब urea दे दिया, तो तेरा काम तो करता नहीं, हम तो बर्बाद हो गए इसके चक्कर में। मैं वही बता रहा हूं, इसकी पूरी तह तक गया मैं, हमने इसका प्रयोग करा साहब, तो ये अकेला काम नहीं करेगा, ये आपको धीरे धीरे हटाने के लिए आया है। हमारी जो जमीन सबसे ज्यादा खराब हो रही है आज की तारीख में, वो पेस्टिसाइड, जिसके पीछे साइड लगा हुआ है, मतलब मारने वाली जो चीजें हैं उनसे, और urea से खराब हो रही है ये। और साड़ी राड़ की जड़ urea है, बिना urea के गन्ना नहीं हो। तो हमने क्या करना है, urea नुकसान कब देता है, जब जमीन पर पड़ता है। भयंकर गैसें निकलती हैं इससे, भयंकर तेजाब निकलते हैं। तो urea को आपने सबसे अच्छा तरीका है दो सौ लीटर पानी में दो किलो urea मिला के स्प्रे करना। इससे बेहतर तरीका मेरी समझ में नहीं आया अभी तक। अगर आपको आने वाली पीढ़ियां बचानी है तो थोड़ी हड्डियों को कष्ट देना पड़ेगा। आप अगर एक महीने में एक एक बार तो urea फेंकते ही हो, तो दो बार स्प्रे कर लो यार, रिजल्ट आएगा आपका। कितना पैसा बचा और urea भी बचा और जमीन बची। समझ रहे हैं मेरी बात? अगला जो स्प्रे करोगे वो नैनो urea का करो, फिर तीसरा स्प्रे, फिर urea का करो, फिर नैनो। अब देखो कैसा रिजल्ट आने का। ये urea नैनो urea पे काम करता है।
अच्छा भाई साहब ये बताओ, जैसा स्प्रे करना जरूरी है या ड्रम में डाल दिया, अगर ड्रम को पानी के साथ चलाते हैं वो काम करेगा नहीं करेगा?
मैं, मैं आप, आपके सारे जवाब दे रहा हूं, मैं मैं सारे जवाब दे रहा हूं आपको। काम वो भी करेगा, लेकिन urea मैंने जो जितना सुना है और जितना समझा है, देखो प्रयोग तो मैंने उस पर लैब में तो जाकर नहीं किया है, पानी के साथ urea का उतना इफेक्ट नहीं होता है, वो लीच हो जाएगा आपके जाकर के। एक और जो सात्विक तरीका बताने जा रहा हूं, पच्चीस किलो, अगर आपको पचास किलो urea डालना है गन्ने में तो आप पच्चीस किलो urea ले लो और ये करके देखो आप, चाहे एक खाट की जगह में करके देखो। इसको आपने पचास किलो मिट्टी में मिला लिया, सूखी मिट्टी में। अब लोग कहते हैं सूखी मिट्टी नहीं हमारे पास, तो सुखाओ बैठ कर नहीं है तो सारी दो बुग्गी मिट्टी लाओ, सुखाओ उसे और बोरिया में भरो। जब तुम दुकान पर से dap लाकर स्टोर कर सकते हो तो सूखी मिट्टी नहीं कर सकते क्या? तो आपने पच्चीस किलो मिट्टी ले ली और पचास किलो सॉरी पचास किलो मिट्टी पच्चीस किलो urea मिला लिया आपस में, और इसे बोरी में भर के रख दो वहीं कुएं पे ही अपने। कितना रखना है? चौबीस से छत्तीस घंटे। छत्तीस घंटे में आप यकीन मानो इसकी बॉन्डिंग टूट गई। जो जमीन में जाकर नुकसान करना था वो इसने बोरी में कर दिया। अब ये आपका बॉन्डिंग टूटा हुआ खाद है, बॉन्डिंग टूटा हुआ खाद कभी जहर नहीं होता। हाँ जी हाँ जी। अब आपने क्या करना है, इसको फेंक दिया खेत में ले जाके, एक नंबर रिजल्ट है भाई साहब। अब धीरे धीरे इसकी मात्रा कम करते जाओ, इस बार पच्चीस, अगली फसल में बाईस, नवंबर तक जाते जाते पांच किलो कम हो जाएगा, अगला साल आते आते आधी हो जाएगी। हर फसल में एक दो किलो कम करते जाओ।